हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका फिर से एक क्लास में। इस क्लास में हम बात करने वाले हैं अतिसंभाव्य गतिज ऊर्जा एवं मैक्सवेल वक्र। दोस्तों ये है अभिक्रिया की ताप पर निर्भरता के बारे में। तो इसमें छोटा सा टॉपिक है, हालांकि लैंग्वेज वाला है, और इसमें एक ग्राफ हम खींच करके समझेंगे कि किस प्रकार से अगर तापमान बढ़ा देते हैं तो अभिक्रिया के वेग पर क्या प्रभाव पड़ता है। ठीक है, तो वीडियो को एंड तक देखना। चलिए अपन स्टार्ट करते हैं। दोस्तों समझिए ध्यान से क्या होता है, हालांकि यहाँ पर मैंने लैंग्वेज पहले समझाने के लिए लिखा है, इसके बाद हम ग्राफ के माध्यम से समझेंगे। ठीक है, ग्राफ की लैंग्वेज अलग है। लास्ट ये स्टार्टिंग में क्या समझिए ध्यान से कि अभिक्रिया वेग की ताप पर निर्भरता की अगर मैं बात करूं दोस्तों, तो यहाँ पर यदि अगर हम ताप को बढ़ा देते हैं तो सीधा सीधा अभिक्रिया का वेग होगा वो बढ़ जाएगा। यानी कि हम कह सकते हैं कि ताप होता है अभिक्रिया के वेग के समानुपाती होता है। जैसे तापमान को बढ़ाएंगे अभिक्रिया के वेग में वृद्धि हो जाती है। लेकिन इसमें एक फैक्ट है, वो फैक्ट क्या है ये हम प्रैक्टिकली मान निकालेंगे। ये प्रैक्टिकली मान निकाला गया है। तो प्रैक्टिकली प्रायोगिक तौर पर ये देखा गया है दोस्तों कि अगर हम लोग 10 डिग्री सेल्सियस तापमान को बढ़ा देते हैं, अगर 10 डिग्री सेल्सियस तापमान को बढ़ा दिया तो जो अभिक्रिया का वेग होता है वो 2 गुना बढ़ जाता है। कितना बढ़ जाता है? 2 गुना बढ़ जाता है। तो अभिक्रिया का वेग स्थिरांक के होगा वो भी 2 गुना हो जाता है। आ रही बात समझे? अब समझिए ध्यान से आगे, अतिसंभाव्य गतिज ऊर्जा एवं मैक्सवेल वक्र। इसमें मैक्सवेल और एक दूसरा बंदा था जिसका नाम बोल्ट्जमैन, उन्होंने एक वक्र दिया था, उसको बोलते हैं मैक्सवेल वक्र। ठीक है, इस कारण थोड़ा पढ़ते हैं। अभिकारक के अणु जो होते हैं वो सारे के सारे अणु, उनकी गतिज ऊर्जा की बात करेंगे तो वो सारे सारे अणु की गतिज ऊर्जा समान नहीं हो सकती। मान लीजिए बहुत सारे हमारे पास में अभिकारक के अणु हैं, उसमें अगर हम एक अणु को देखा जाए तो एक अणु के लिए जो गतिज ऊर्जा का मान होता है वो हम अनुमान नहीं लगा सकते। मतलब सारे के सारे जो अणु होंगे उनकी गतिज ऊर्जा अलग अलग होगी। आ रही बात समझे? तो अभिकारक के सारे अणुओं की गतिज ऊर्जा होती है समान नहीं होती है। और किसी एक अणु के व्यवहार की परिशुद्धता, मतलब कि कोई एक अणु है उसकी व्यवहार की परिशुद्धता का हम अनुमान, पूर्वानुमान लगाना कठिन होता है। आ रही बात समझे? अतः लुडविग बोल्ट्जमैन तथा जेम्स क्लर्क मैक्सवेल थे, उन्होंने क्या किया, ये बात इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिए। इस, इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालने के लिए ये दो बंदे थे, उन्होंने क्या किया कि अधिक, ये अधिक लिखा सॉरी, अधिक संख्या में अणुओं के व्यवहार को प्रागुक्त करने, मतलब इसको बोलते हैं समझने के लिए सांख्यिकी का प्रयोग किया। उन्होंने क्या किया, इनको समझने के लिए अधिक संख्या में जो अणु होते हैं इनके व्यवहार को समझने के लिए किसका प्रयोग किया है, सांख्यिकी का प्रयोग किया गया। ये मैथमेटिक्स वाले जानते हैं, ठीक है, सांख्यिकी क्या होता है, तो सांख्यिकी का प्रयोग किया गया है। और इस सांख्यिकी के प्रयोग के माध्यम से यहाँ पर मैक्सवेल ने जो अणुओं का अंश होता है और दूसरा गतिज ऊर्जा होती है उनके मध्य एक वक्र खींचा है, कर्व खींचा है, और उसी वक्र को हम बोलते हैं मैक्सवेल वक्र बोलते हैं। आ रही बात समझे? तो हम इसी वक्र के बारे में आगे समझ देंगे डिटेल से। तो आप इतना स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
हाँ दोस्तों, अब हम लोग समझते हैं मैक्सवेल वक्र या वितरण वक्र। इसको समझने के लिए हम एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। समझिए इस एग्जाम्पल को ध्यान से। दोस्तों हम क्या करते हैं, मान लेते हैं 100 अभिकारक के अणु अपने पास हैं, ठीक है। एक छोटा सा एग्जाम्पल है, इससे माध्यम से आपको क्लियर समझ में आ जाएगा कि 100 अभिकारक के अणु हैं हमारे पास में, और उन 100 अभिकारक के अणु हैं, उन अभिकारक के अणुओं की जो गतिज ऊर्जा होती है वो समान नहीं है, क्योंकि आपको स्टार्टिंग में मैंने बता दिया था कि जो सारे अभिकारक होते हैं उन अणुओं की गतिज ऊर्जा समान नहीं होती है। इसमें हम मान लेते हैं, माना हमारे पास में 60 ऐसे अणु हैं जिनकी गतिज ऊर्जा कितनी है, तो जिनकी गतिज ऊर्जा मान लीजिए 30 है। कितनी है? 30 ऊर्जा है। 20 ऐसे अणु हैं जिनकी ऊर्जा 40 है। इसके अलावा 12 ऐसे अणु हैं जिनकी ऊर्जा 60 है, 60, ठीक है। और 8 ऐसे अणु हैं दोस्तों जिनकी ऊर्जा 60 से अधिक है। समझना ध्यान से, आप देख रहे हो तो यहाँ पर ये जो है इसमें आपको जो अणुओं का अंश है वो घटता जा रहा है, ठीक है, अणुओं का अंश। और आप देखो इसमें, इसमें गतिज ऊर्जा के मान में क्या आ रही है, वृद्धि हो रही है। ये ऐसे ही समझ लो, एक तो अभी ग्राफ खींचेंगे तब समझ में आ जाएगा। तो आप देख रहे हो दोनों विपरीत है, मतलब कि जैसे अणु होंगे उनके अणु का अंश, अंश मतलब उनकी संख्या, ठीक है, कितनी मात्रा में वो देख रहे हैं नीचे जा रहे हैं तो देख रहे हो उनका अंश घट रहा है और यहाँ पर गतिज ऊर्जा बढ़ रही है। इस हिसाब से ये हम नॉर्मल टेम्परेचर पर बात कर रहे हैं। ये दोस्तों केवल हम नॉर्मल टेम्परेचर, टेम्परेचर टी पर बात करें। अब ग्राफ खींच के देखते हैं हम लोग। दोस्तों आपको क्या करना है, ग्राफ में y अक्ष पर लेना है अणुओं का अंश और x अक्ष पे लेना है गतिज ऊर्जा। आ रही बात समझ में? यहाँ पर है अणुओं का अंश जो कि इस प्रकार से इंक्रीज हो रहा है ऊपर की ओर, ठीक है, और यहाँ पर है गतिज ऊर्जा।
इस प्रकार से बढ़ रही है। दोस्तों अगर हम इसमें बात करें, इस डब्बे में हम बात करेंगे तो कितने अभिकारक के अणु हैं, 100 अभिकारक के अणु हैं। अगर मैं इसमें हाथ डाल करके उस डब्बे से मैं निकालूं अणुओं की संख्या को, तो आप ही बताइए कौन सा अणु मेरे हाथ में आने की प्रायिकता या संभावना है। ऑब्वियसली बात है जो ज़्यादा है वो। आ रही बात समझे? अगर मैं आपसे कहूँगा कि एक बैग में 100 गेंदे हैं, उस 100 गेंदे में 60 गेंदे हैं मान लीजिए ब्लैक कलर की, तो बाकी अलग-अलग कलर की हैं, तो इसमें अगर मैं हाथ डाल के निकालूं गेंद को तो ज़्यादा प्रायिकता, ज़्यादा संभावना, ज़्यादा प्रोबेबिलिटी किसकी होगी, तो जो ज़्यादा मात्रा संख्या में है, जिसका अंश ज़्यादा है, है ना, संख्या जिनकी ज़्यादा है, कितने, 60 अणु की, और उन 60 अणुओं की ऊर्जा कितनी है प्रत्येक अणु की, 30 ऊर्जा। ठीक है, फिर अगर मैं बात करूं कम, इससे कम प्रायिकता किसकी होगी, तो इससे कम हो जाएगी 20 अणु की, क्योंकि वो उससे थोड़ा कम है। अगर मैं इससे कहूँगा कि अगर इससे भी कम प्रायिकता कभी के बाहर निकल जाता है, है ना, इंस्टेंटली अगर निकाले तो, तो वो 12 अणु की, और सबसे कम प्रायिकता किसकी होगी, 8 अणु की। इस हिसाब से ग्राफ खींचने की बात करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर बढ़ रहा है मान, इसको मैं लिख नहीं रहा हूँ पर समझा रहा हूँ। देखिए अणुओं का अंश, इसका मान हम बढ़ा रहे हैं 10, इसके बाद 20, 30, 40, 50, 60, इस प्रकार से अणुओं की संख्या, और इसी प्रकार से यहाँ पर बढ़ा है 10, 20, 30, इस प्रकार से जा रहा है 60 से अधिक तक। ठीक है, मान के चलते हैं यहाँ पर हम 60 वाले को ले लेते हैं ऊर्जा को, तो 60 ऊर्जा और इससे फिर ज़्यादा हो जाएगी। अब दोस्तों पहले की बात करें तो पहले अणु है, उस अणु की अंश की मान की बात करेंगे तो मान लीजिए 60 यहाँ पर आ रहा है और इसका ऊर्जा कितनी है, 30। ओके, फिर प्रायिकता किसकी है, 20 अणु की, तो 20 वाले की बात करेंगे तो 20 वाला कितना आ जाएगा नीचे, और इसके बाद अणु की इसकी बात करेंगे 12 की, तो अणु की संख्या धीरे धीरे क्या हो रही है, घटती जा रही है, लेकिन ऊर्जा बढ़ती जा रही है, तो ऊर्जा बढ़ती जा रही है, अणु की संख्या घटती जा रही है। ठीक है, तो मान लीजिए हमने 12 अणु, 12 यहाँ पर नीचे आ जाएगा ऐसे, ठीक है, ऐसे नीचे आ जाएगा, और इसकी कितनी है, साठ, साठ ऊर्जा, सॉरी यहाँ पर आ जाएगा। और इसके बाद में आठ, आठ अणु की कितनी है, 60 से अधिक, मान लीजिए 60 से अधिक यहाँ पर आ जाएगी। अब इसको समझो आप लोग, तो इनका ग्राफ जो होता है वो कुछ इस प्रकार से प्राप्त होगा। ये सबसे ज़्यादा संभावना वाला, अति संभाव्य ऊर्जा वाला कौन है, 60 वाले अणु, इसके बाद है 20 वाले, इसके बाद में 12 वाले, इसके बाद है 8 वाले। और ऊर्जा की बात करेंगे तो पहले 30 थी, इसके बाद है कितनी हो रही है 40, इसके बाद कितनी हो रही है 60, इसके बाद है 60 से ज़्यादा, तो ये 60 है, 60 से ज़्यादा। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर जो शीर्ष बना है, हालांकि इसको थोड़ा सा मोड़ देते हैं, अच्छा दिख नहीं रहा तो ऐसे, जो शीर्ष बना है इसमें किसकी संभावना है, तो इसमें आप देख रहे हो ज़्यादा मिलने की बात हो रही है 30 पर, तो इसको बोलेंगे दोस्तों हम लोग अति संभाव्य गतिज ऊर्जा। ज़्यादा संभावना किसकी है, कौन से गतिज ऊर्जा वाले अणु की संभावना है, तो 60 वाले की। ये हमने ये जो वक्र बना है, ये जो ग्राफ बना है वो केवल ही केवल टी तापमान पर ही हुआ है, नॉर्मल तापमान पर। अब हम आगे समझते हैं इस बात को। देखिए, यदि हम टेम्परेचर को दोस्तों 10 डिग्री सेल्सियस बढ़ा देते हैं, ठीक है, 10 डिग्री सेल्सियस बढ़ा देते हैं, तो आप लोग जानते हैं कि जो वेग स्थिरांक होता है वो कितना हो जाएगा, 2 गुना बढ़ जाएगा। बढ़ाने के पश्चात हम एक अभिक्रिया के बारे में बात करें तो एक अभिक्रिया है और उस अभिक्रिया में एक बात है खास करके कि वही अभिकारक के अणु उत्पाद में परिवर्तित होंगे जिनकी ऊर्जा होती है, गति ऊर्जा या सक्रिय ऊर्जा जो होती है वो दोस्तों 60 से अधिक हो, ये बात बोली गई इसने। तो इसने बोला है कि वही अभिकारक होंगे, वो उत्पाद में परिवर्तित होंगे जिनकी सक्रियण ऊर्जा होती है दोस्तों, ये सक्रियण ऊर्जा 60 से ज़्यादा है या 60 के बराबर है, मान लीजिए 60 के बराबर या उससे ज़्यादा है। ठीक है, यहाँ तक समझे बात को। अब आप सोचिए इसमें 60 से ज़्यादा या 60 के बराबर वाले अणुओं की संख्या कितनी है, तो इसमें है 12 और 8, 8 मतलब अणुओं की संख्या कम है और ऊर्जा बढ़ रही है। तो आप अगर ग्राफ खींचेंगे इनके लिए, तापमान जब बढ़ा देते हैं तो इनका जो ग्राफ होता है वो कुछ इस प्रकार से प्राप्त होगा, क्योंकि यहाँ पर अब आपका अणुओं का अंश नहीं बढ़ रहा है, अणुओं का अंश कम है और ऊर्जा ज़्यादा है, तो आपका जो ग्राफ होगा वो दाहिनी ओर बढ़ जाएगा, ऊपर की ओर उठ जाएगा इस प्रकार से। और हमने किसकी बात की, सक्रिय ऊर्जा 60 की बात की या 60 से ज़्यादा, तो सक्रिय ऊर्जा आ जाएगी यहाँ पर। तो दोस्तों यहाँ से दो क्षेत्र प्राप्त होते हैं, देखिए ध्यान से इसको। एक क्षेत्र आपको मिलता है ये नीचे वाला, और नीचे वाला क्षेत्र है वो किसका है, तो ये क्षेत्र है वो टी तापमान का था, तो यह जो क्षेत्र है वो टी तापमान का है। टी ताप पर अभिक्रिया करने वाले अणुओं को दर्शाता है, ठीक है। और ऊपर वाला जो ग्राफ है वो अभी बना है, वो किसको बताता है, तो ये बताता है टी प्लस टेन। ये जो ऊपर है इसको थोड़ा डबल कर देते हैं, ये जो होता है एरिया वो किसको बताता है दोस्तों, ये बताता है टी प्लस टेन। तो टी प्लस टेन ताप पर अभिक्रिया करने वाले अणुओं को दर्शाता है।
तो ये जो वक्र है वो दोस्तों वक्र किसका है, तो ये वक्र है टी प्लस टेन का। ये जो वक्र है वो किसका है, टी प्लस टेन का। आ रही बात समझे, आपको समझ में आ चुका होगा दोस्तों ग्राफ। तो यहाँ पर आपको दो कर्व मिलते हैं, अर्थात दो वक्र मिलते हैं। एक आपको ब्लू में दिख रहा है जो कि नॉर्मल टेम्परेचर पर है, जिसमें अति संभाव्य गतिज ऊर्जा प्राप्त होती है। एंड दूसरा जो है उसमें हमने तापमान बढ़ा देते हैं और उस तापमान बढ़ाने से जो अणुओं का अंश है वो तो कम है, लेकिन उस अणु के अंश कम पर जो गतिज ऊर्जा है वो साठ से ज़्यादा या फिर हम कह सकते हैं ज़्यादा प्राप्त होती है। तो इसका जो आपको देखेंगे बाद में कर्व तो वो दाहिनी ओर हो जाएगा, ठीक है, बढ़ जाएगा। तो आप देख रहे हो जो रेड वाला होता है ज़्यादा जा रहा है। अब दोस्तों इसकी लैंग्वेज लिख दी है, देखिए पढ़ लीजिए इस लैंग्वेज को। मैक्सवेल यहाँ से लैंग्वेज है, ठीक है, ये फर्स्ट है, इसके बाद लास्ट ये लैंग्वेज है। मैक्सवेल के अनुसार वक्र का शीर्ष, वक्र का शीर्ष कौन सा, ये वाला, अतिसंभाव्य गतिज ऊर्जा वाला, ठीक है। तो अतिसंभाव्य गतिज ऊर्जा अर्थात अणुओं के सर्वाधिक अंश की गतिज ऊर्जा, अणुओं के सर्वाधिक अंश की गतिज ऊर्जा के संगत होता है, ठीक है, जो वक्र होगा वो इस गतिज ऊर्जा से कम या फिर ज़्यादा ऊर्जा वाले अणुओं की संख्या कम हो जाती है। तो फिर इस गतिज ऊर्जा से कम अर्थात ज़्यादा ऊर्जा वाले अणुओं की संख्या होती है क्या हो जाती है, कम हो जाती है। किसकी, जो सेकंड खींची गई उसकी बात कर रहे हैं, तो उससे कम या फिर ऊर्जा ज़्यादा, तो अणुओं की संख्या कम और ऊर्जा ज़्यादा प्राप्त होती है। आ रही बात समझे। जब ताप बढ़ाने पर आलेख का शीर्ष अधिक ऊर्जा के मान की ओर विस्थापित होता है। जैसे हमने ताप को बढ़ाया, मतलब इसको टेन किया तो टू के इसका हो जाएगा वेग स्थिरांक। तब आपका जो जो सेकंड वाला रेड वाला जो ग्राफ होता है या वक्र होता है, जो लाइन होती है वो उससे ज़्यादा ऊर्जा की ओर, गति ऊर्जा की ओर विस्थापित हो जाता है। मतलब ये जो लाइन जा रही है उससे ज़्यादा होगा। आ रही बात समझे। तथा वक्र होता है वो उसका फैलाव दाहिनी ओर बढ़ जाता है, इसका फैलाव दाहिनी ओर ज़्यादा बढ़ जाता है। आ रही बात समझे। मैक्सवेल वक्र में टी प्लस टेन ताप पर सक्रिय ऊर्जा या इससे अधिक अधिक प्राप्त अणुओं को प्रदर्शित करने वाला क्षेत्रफल लगभग दो गुना हो जाता है। देखो यहाँ का जो क्षेत्रफल था इससे ज़्यादा ये बड़ा होगा, यानी कि दो गुना प्राप्त हो जाता है, जिससे अभिक्रिया का वेग भी दो गुना प्राप्त होता है। तो दोस्तों ये था आज की क्लास में, जो कि था मैक्सवेल वक्र या वितरण वक्र। इसमें मैंने एक बात नहीं बताई है जो कि है आर्हेनियस समीकरण। तो आर्हेनियस समीकरण होती है उसको अपन नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।